हेलो एवरीवन, study iq में आपका स्वागत है। study iq के इस वीडियो में मैं 150 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कवर करूंगा जो february के 8 तारीख और 14 february के बीच के 7 दिन के थे। तो टोटल क्वेश्चन का नंबर है 150 और ये होंगे दूसरे हफ्ते के क्वेश्चन। अगर आप मुझे फेसबुक पर फॉलो करना चाहते हैं तो आपको ये लिंक अपने ब्राउजर में टाइप करना होगा। यूआरएल है W W W dot Facebook dot com slash Gaurav Garg education. और हमारे जो पेन ड्राइव कोर्सेज हैं सारे अपडेट कर दिए गए हैं। अब आपको हर हफ्ते 2 वीडियोस बोनस प्रोवाइड किए जाएंगे। लगभग 200 वीडियो ऑलरेडी पेन ड्राइव के अंदर हैं। इसके अलावा हर हफ्ते 2 वीडियो और SBI PO की अगर आप लेते हैं तो उसमें हर रोज एक नया वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। टोटल क्वेश्चन 100% कवर किए जाएंगे, ना सिर्फ पास्ट पेपर्स के बल्कि एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी कंप्यूटर्स और बैंकिंग जैसे सब्जेक्ट में डलवा दिए गए हैं। आप अगर कोई भी पेन ड्राइव हमारी खरीदना चाहते हैं तो आपको इस नंबर पर कॉल करना होगा, nine five eight double zero four eight double zero four. तो चलिए ज़्यादा विलंब ना करते हुए मैं शुरू करता हूं। नेशनल मैरीटाइम फाउंडेशन ये, अ, 2 दिन का अपना एनुअल मैरीटाइम पावर कॉन्फ्रेंस इसने आयोजित किया। मैरीटाइम का मतलब होता है समुद्र संबंधी, जो भी कोई चीज तट या समुद्र संबंधी होती है उसे बोलते हैं मैरीटाइम। और हमारे नेशनल मैरीटाइम फाउंडेशन ने 2 दिवसीय ये सालाना अधिवेशन किया और ये हुआ नई दिल्ली के अंदर। तो ये 9 और 10 february को हुआ था। एक, एक चीज और पूछ सकते हैं इसमें, इसका थीम क्या था? तो इसका थीम था ब्लू इकोनॉमी। ब्लू इकोनॉमी एक जनरल टर्म है जो बहुत सारी चीजों के लिए यूज की जाती है, जैसे मछली उत्पादन, जैसे शिपिंग, पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी जब आप किसी बंदरगाह पे आधारित संरचना बनाते हैं उसके लिए, शिप बिल्डिंग के लिए, रिपेयर के लिए, टापुओं की बढ़-, अ, विकास के लिए, तो उस सबको बोलते हैं ब्लू इकोनॉमी। और ये आयोजित किया गया 9 से 10 february को। आगे बढ़ते हैं। Who has been appointed as the new acting CEO of the, uh, country's public service broadcaster Prasar Bharati. Prasar Bharati जो है इसके अंडर 2 चैनल आते हैं। एक तो आता है ऑल इंडिया रेडियो, और ऑल इंडिया रेडियो जिसका पुराना नाम था आकाशवाणी, और एक आता है दूरदर्शन। तो दोनों को प्रसारित करता है प्रसार भारती। और इसके नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बने हैं मिस्टर राजीव सिंह। इनमें से कौन सा देश है जहां पर जो बिमस्टेक है, बिमस्टेक आप जानते हैं बंगाल की खाड़ी के आसपास जो देश है उन्हें बोलते हैं बिमस्टेक। तो बिमस्टेक एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ग्रुप है, इसमें 7 देश हैं, सातों के नाम भी आपको याद रखने हैं। Bay of Bengal, uh, initiative for multi sectoral technical and economic corporation, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं बिमस्टेक। और इसमें कौन कौन से देश हैं, इनका, इनके नाम का आपको रट्टा लगाना है। ये देश हैं बांग्लादेश, भूटान, india, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। और बिमस्टेक का हेडक्वार्टर कहाँ है? ढाका। ढाका जो कि बांग्लादेश की राजधानी है और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। बांग्लादेश की जो करेंसी है वो है टका। सो बिमस्टेक की जो, अ, पहली मीटिंग होगी ये, जिसमें राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर सब देशों के मीट करेंगे, और भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोवल साहब। ये मीटिंग होगी भारत के अंदर, india.
इनमें से कौन सा देश है जिसने चौथा roll ball world cup tournament 17 से 23 February को जो देश होस्ट करेगा, 17 February से स्टार्ट होगा, 23 February को खत्म होगा, इसको कहते हैं रोल बॉल वर्ल्ड कप। और ये रोल बॉल जो है ये एक नया खेल है। इस खेल का आविष्कार किया था एक पुणे के व्यक्ति ने, भारतीय ने किया था, और इस भारतीय का नाम है राजू धबाड़े। राजू धबाड़े नाम के व्यक्ति ने ये खेल खोजा था और अब तक इसके 3 वर्ल्ड कप हो चुके हैं, जिनमें से 2 भारत ने ही जीते हैं। और अब चौथा वर्ल्ड कप होगा 17 से 23 तारीख तक और इसको आयोजित किया जाएगा ढाका के अंदर, बांग्लादेश के अंदर। इनमें से कौन सा राज्य है जो पहला राज्य बना जिसने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, यानी कि जो खाद्यान्न है उनके वितरण के लिए जो सिस्टम है हमारा, उसमें कैशलेस सिस्टम एस्टेब्लिश किया है? कौन से राज्य ने इसको कैशलेस बनाने के लिए पीडीएस को पहल की है और ऐसा करने वाला ये पहला राज्य बना? तो ये राज्य है गुजरात, जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। क्योंकि ये बहुत टफ है, क्योंकि पहले आनंदीबेन पटेल थी, फिर विजय रूपानी बने थे और ये बहुत ज़्यादा चर्चित व्यक्ति नहीं है, इसलिए क्वेश्चन exam में काफ़ी पूछा जा रहा है। तो पीडीएस सिस्टम में भारत में जो 81 करोड़ लोग बेनिफिशियरी हैं इस सिस्टम के, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें से जो हरियाणा की सरकार है उसने एक कमेटी बनाई है, 5 मेंबर हैं इस कमेटी के अंदर। और जो आप जानते हैं हरियाणा में पिछले साल जाट आंदोलन हुआ, जाटों को रिजर्वेशन चाहिए हरियाणा के अंदर, हालांकि हरियाणा में वो डोमिनेंट कास्ट है। तो यहाँ पे एक कमेटी का गठन किया गया है जो इस बात पर ध्यान देगी कि जो हरियाणा में रिजर्वेशन के लिए जो आंदोलन चल रहे हैं उन पर नज़र रखेगी और उनको किस तरह से टैकल किया जाए उस पर सुझाव देगी। इस कमेटी के हेड कौन होंगे? इस कमेटी के हेड बनाया गया है हरियाणा के चीफ सेक्रेटरी डी एस धेसी साहब को, डी एस धेसी। और कलकत्ता कोलकाता हाई कोर्ट के कौन से जज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नोटिस दे दिया है, क्योंकि इन्होंने जो जुडिशरी है उसके साथ, उसके कानूनों के साथ खिलवाड़ किया, कानूनों का उल्लंघन किया एक जज होते हुए, तो इनके खिलाफ contempt of court notice supreme court ने दिया है। और ये पहली बार हुआ है, इस ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ कि किसी हाई कोर्ट के जज को सुप्रीम कोर्ट ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नोटिस दिया हो। तो इन जज का नाम पूछा है जिनके खिलाफ ये नोटिस जारी हुआ है, ये है कोलकाता हाई कोर्ट के जज सी एस कर्णन। इनमें से किस महिला खिलाड़ी ने एकल खिताब जीता, सिंगल्स टाइटल जीता बैडमिंटन का? नेशनल चैंपियनशिप जो हुई थी पटना के अंदर, बिहार की राजधानी पटना में, ये इक्यासीवां सीनियर बैडमिंटन नेशनल चैंपियनशिप था। तो इसको किसने जीता? तो इसमें आपको याद रखना है एक तो मेल और एक फीमेल, दोनों याद रखने हैं, दो ही पूछेंगे आपसे। युगल खिताब नहीं पूछते हैं exam में जनरली, जो डबल्स खिताब है वो नहीं पूछते हैं। तो मेंस जीता है सौरभ वर्मा ने, Saurabh Verma national champion badminton, और जो फीमेल वाला खिताब जीता है वो जीता है ऋतुपर्णा दास ने।
इनमें से किस व्यक्ति को किंग्स इलेवन पंजाब, जो आईपीएल की टीम है, इसका चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर यानी सीओओ बनाया गया है? तो दो पोजीशन होती है इंपॉर्टेंट, एक तो होता है सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो ज्यादा बड़ी पोस्ट होती है, और एक होता है चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर। अब यहां पे आपसे पूछा है चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर यानी सीओओ, तो सीईओ बनाया गया है सतीश मेनन को, ये है सीईओ सतीश मेनन, और जो राजीव खन्ना है ये है सी डबल ओ यानी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर। तो ये आपको याद रखना है, किंग्स इलेवन पंजाब। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक ट्रांसमीटर बनाया है, टेराहर्ट्ज ट्रांसमीटर? इसमें बहुत ज्यादा डेटा यानी 0.1 टेराबिट पर सेकेंड, जिसको बोलते हैं 100 गीगाबिट्स, 100 जीबी पर सेकेंड की स्पीड से इंटरनेट या कोई भी डिजिटल डेटा ट्रांसफर ट्रांसमिट हो सकता है इस ट्रांसमीटर से। तो इसको बनाने का जो श्रेय है वो जाता है जापान के वैज्ञानिकों को। तो जापान के जो हेड ऑफ स्टेट हैं उनका नाम है शिंजो आबे, और जापान अभी अभी news में इसलिए आया था क्योंकि जापान के जो हेड ऑफ स्टेट हैं शिंजो आबे, ये अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से अभी अभी मिले थे और इन्होंने सुरक्षा में खासकर दक्षिण चीनी सागर यानी साउथ चाइना सी में आपसी सहयोग के लिए कई सारे करार किए हैं। तो जापान की जो राजधानी टोक्यो है और करेंसी है येन। इसरो, इसरो अभी अभी बहुत ज़्यादा news में रहा क्योंकि P S L V C thirty seven carrier से इन्होंने 104 सैटेलाइट भेजे हैं जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है, रशिया का रिकॉर्ड तोड़ा है। तो indian स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में और ए एस किरण कुमार हैं इसके चेयरमैन। अब आपको ये बताना है इसरो, इसरो ने अभी अभी कौन सी टेक्नोलॉजी का निर्माण किया है, यानी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी है, खुद भारत के अंदर निर्मित, मेड इन india. तो ये टेक्नोलॉजी है टीटीसीपी यानी telemetry and telecommand processor, TTCP. और ये टेक्नोलॉजी यूज होगी जीएसएल जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है यानी G sat, G S A T, G sat उन्नीस को ले जाने में अंतरिक्ष तक, जो कि आने वाले समय में जी, इसरो इसको लॉन्च करेगा। जी सैट नाइनटीन में टेक्नोलॉजी कौन सी यूज होगी? टीटीसीपी। ये क्वेश्चन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से। एक बहुत ही रहस्यनुमा तारा पल्सर स्टार देखा गया है जिसका नाम है ए एस स्कॉर्पी, या शॉर्ट में आप बोल सकते हैं ए आर स्को। इसको साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है अभी अभी। ये एक बहुत ही रहस्यनुमा तारा है, पल्सर स्टार है, और ये धरती से 380 प्रकाश वर्ष दूर है, यानी 380 light years away from the earth. तो आपको बताना है ये किस तरह का तारा है, ये किस तरह का तारा है। ये तारा जिस कैटेगरी में आता है वो है white dwarf star, white dwarf. जो डॉक्टर्स होते हैं, डॉक्टर्स के लिए सर्वोच्च जो सम्मान होता है वो होता है doctor B C Roy national award. ये दिया जाता है डॉक्टर्स को अपने आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए। तो इस बार जो डॉक्टर्स के लिए, मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के लिए हाईएस्ट अवार्ड है doctor B C Roy national award, ये कौन से डॉक्टर को दिया गया है? ये जो डॉक्टर हैं ये बहुत बड़े भारत के ब्रेस्ट सर्जन हैं और ये प्रेसिडेंट भी हैं association of breast surgeons of India के। इनका नाम है डॉक्टर पी रघुराम और इनको ये अवार्ड दिया जाएगा 1 जुलाई को, क्योंकि 1 जुलाई को हम मनाते हैं चिकित्सक दिवस यानी डॉक्टर्स डे।
इनमें से कौन से बुकर प्राइज जीतने वाले नॉवलिस्ट हैं जिनकी किताब द गोल्डन हाउस इसको पेंगुइन रैंडम हाउस ने पब्लिश करने का अनाउंसमेंट अभी अभी किया है। तो किताब का नाम है द गोल्डन हाउस और ये बुकर प्राइज जीतने वाले जो जो ऑथर हैं इनका नाम है Salman Rushdie. Very very important. हमारा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय है यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, और हमारे जो मिनिस्टर हैं इसके लिए वो है प्रकाश जावड़ेकर, एचआरडी मिनिस्टर। तो इन्होंने एक कमेटी बनाई है जो central advisory board of education C A B E को इनमें से कौन से रा, राज्य के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं जो इसके चेयरमैन होंगे। मैं क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर देता हूं। Central advisory board of education यानी सी ए बी ई के अधिकृत एक कमेटी बनाई गई है, सब कमेटी बनाई गई है। आपको बताना है इसके चेयरमैन कौन से राज्य के उप मुख्यमंत्री होंगे। तो ये जो उप मुख्यमंत्री हैं ये हैं तेलंगाना के उप मुख्यमंत्री। सो आंसर है तेलंगाना के उप मुख्यमंत्री, और इनका नाम भी पूछ सकते हैं, इनका नाम है कदियम श्री हरि। कदियम श्री हरि हैं तेलंगाना के उप मुख्यमंत्री जो इस कमेटी के प्रेसिडेंट होंगे, अध्यक्ष होंगे। और तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, आंध्र प्रदेश से अलग कर दी गई थी, आंध्र प्रदेश की अमरावती है। तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं चंद्रशेखर राव, जो कि तेलंगाना राष्ट्रीय समिति पार्टी के हैं। इनमें से कौन से राज्य ने अभी अभी उजाला स्कीम को लॉन्च करा? उजाला स्कीम ये है कि जो नॉर्मल प्रकाश के बल्ब होते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं, आप उनको एलईडी यानी लाइट एमिटिंग डायोड के बल्ब से रिप्लेस कर देंगे, जिससे उनमें बिजली की खपत कम होती है, सरकार की काफ़ी बिजली बचती है। और इस राज्य में स्कीम अभी अभी लॉन्च हुई है और पिचासी लाख एलईडी बल्ब बांटे गए हैं। तो ये राज्य है झारखंड। झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं रघुबर दास, जो पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री हैं यानी नॉन ट्राइबल सीएम है झारखंड के। और झारखंड अभी अभी न्यूज में क्यों आया था? क्योंकि झारखंड ने मोमेंटम झारखंड नाम का एक इन्वेस्टर समिट इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट करने के लिए, निवेश को अट्रैक्ट करने के लिए आयोजित किया था। और मोमेंटम झारखंड के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं महेंद्र सिंह धोनी। इनमें से कौन सा देश है जो एक आतंकवाद से निपटने के लिए एक मीटिंग ऑर्गेनाइज कर रहा है जिसका नाम है global initiative to combat nuclear terrorism? इसकी जो ग्रुप मीटिंग है वो कौन सा देश ऑर्गेनाइज कर रहा है? सो, ये मीटिंग ऑर्गेनाइज हो रही है इंडिया के अंदर। और ये जो जी आई सी एन टी है इसमें 86 पार्टनर कंट्रीज हैं और 5 ऑब्जर्वर ऑर्गेनाइजेशन है, यानी टोटल कंट्री कितने हैं जी आई सी एन टी का हिस्सा 86। और इसको बड़े-बड़े कंट्रीज जैसे रूस और यूनाइटेड स्टेट्स से मिलके बनाया था 2006 के अंदर जी आई सी एन टी को। हाउसिंग डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड इनमें से कौन सी जगह पे अफोर्डेबल प्राइसेस के लिए एक नए बजट होम लॉन्च कर रहा है, यानी कि एक ऐसे घर जो बहुत कम दामों में बनाए जा सकें, तो इसके लिए housing development and infrastructure limited कौन सी जगह का लॉन्च कर रहा है ये एक इनिशिएटिव, ये लॉन्च किया जाएगा मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन यानी एमएमआर। सो आंसर है मुंबई, महाराष्ट्र।
सॉफ्ट बैंक कंपनी के जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर जोनाथन बुलॉक, उन्होंने अभी अभी अपना इस्तीफा दे दिया। कौन सी दो बड़ी कंपनियाँ हैं जिसमें सॉफ्ट बैंक की इन्वेस्टमेंट है भारत के अंदर? और जो जोनाथन बुलॉक हैं, ये इन दो बड़ी कंपनियों के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में थे, उनसे उन्होंने इस्तीफा दे दिया। सॉफ्ट बैंक कंपनी के जो पहले प्रेसिडेंट थे वो भारतीय थे, निकेश अरोड़ा, अब नहीं है, इनको निकाल दिया गया था। सॉफ्ट बैंक एक जापानी टेलीकॉम कंपनी है, जापानीज टेलीकॉम कंपनी है सॉफ्ट बैंक, और भारत की दो बड़ी कंपनियों में इनका निवेश है, इनका नाम है ओला और स्नैपडील। डेनमार्क एक देश है, इसकी राजधानी है कोपेनहेगन, स्कैंडिनेवियन कंट्री है, बहुत ही डेवलप्ड विकसित देश है डेनमार्क। तो डेनमार्क का एक बैंक है जिसका नाम है सैक्सो बैंक। इसने भारत के कौन से बैंक के साथ मिलके एक टाई अप किया है? एक्चुअली ब्रोकरेज कंपनी है ये इस बैंक की, तो इसके साथ मिलके एक टाई अप किया है और ये किया है इन्होंने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के साथ। फर्टिलाइजर की जो कंपनी है इफ्को, तो इफ्को ने कौन से बैंक के साथ एक एग्रीमेंट किया है? ये दोनों मिलके एक डेबिट कार्ड लॉन्च करेंगे को ब्रांडेड। को ब्रांडेड का मतलब होता है अगर ये डेबिट कार्ड है तो इस पे इफ्को का लोगो भी रहेगा और इस, इस बैंक का भी रहेगा। और ये इस क्रेडिट डेबिट कार्ड इसलिए लॉन्च किया गया है जिससे जो किसान है उन्हें कैशलेस ट्रांजैक्शंस अवेल करवाई जा सके, उसको प्रमोट किया जा सके, खासकर ग्रामीण इलाकों के अंदर। ये बैंक है bank of Baroda, bank of Baroda जिसका हेडक्वार्टर है वडोदरा में। तो ये गुजरात के अंदर है और वडोदरा नया नाम है, बड़ौदा पुराना नाम है। और वडोदरा को वडोदरा क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ वड के पेड़ मिलते हैं, इसलिए वडोदरा बोलते हैं। इनमें से आ, कौन सा ऐसा कंपाउंड है जिसके साथ मिलकर, देखिए एक तो होता है तत्व, और जब तत्व मिल जाते हैं तो बन जाता है कंपाउंड। तो आपको बताना है कि जो कंपाउंड है सोडियम के साथ मिलकर एक डिस्कवर किया है वैज्ञानिकों ने, थर्मोडायनेमिकली स्टेबल कंपाउंड है, तो इसमें कौन सी नोबल गैस है? नोबल गैस होती है जो रिएक्ट नहीं करती, जिसकी जो अभिक्रियाशीलता है यानी रिएक्टिविटी है वो कम होती है। तो ये है हीलियम गैस, हाइड्रोजन हीलियम, इसका एटॉमिक नंबर टू होता है। अगर आपने आवृत तालिका यानी पीरियोडिक टेबल पढ़ी हो रसायन विज्ञान में, केमिस्ट्री में, तो आप इसको समझ जाएंगे। और सोडियम के साथ ये कंपाउंड कौन सा है? N A two H E, यानी सोडियम के इसमें दो एटम है और हीलियम का एक एटम है। इनमें से कौन से दो बैंक हैं जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम का हिस्सा बने, जो अगस्त में लॉन्च हुआ था, भारत बिल पेमेंट सिस्टम BBPS, इसको किसने बनाया है? National payment corporation of India ने, यानी एनपीसीआई ने। और ये जो दो बैंक हैं ये BBPS का हिस्सा बन गए हैं, जिससे अब बहुत सारे बिल एक ही प्लेटफॉर्म से आप पे कर सकते हैं। तो ये दो बैंक कौन से हैं? इनका नाम है एचडीएफसी बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक। और एचडीएफसी बैंक के फाउंडर बहुत पूछते हैं एग्जाम में, इनका नाम है आदित्य पुरी। ये है एचडीएफसी बैंक के फाउंडर और मैनेजिंग डायरेक्टर। रेल मंत्री सुरेश प्रभु ये बना रहे हैं भारत के अंदर स्टेशन रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट। इसमें जो रेलवे स्टेशन है उनको पुनर् उनका विकास किया जाएगा, पुनर्निर्माण किया जाएगा, उनका पुनर्विकास किया जाएगा। तो आपको बताना है ये जो रेलवे स्टेशन है इनका पुनर्निर्माण किया जाएगा, यानी इनको, इनका नवीनीकरण किया जाएगा, इनका इन, इनको नवीन बनाया जाएगा।
तो आपको बताना है कि कितने रेलवे स्टेशन हैं जो पैसेंजर फ्रेंडली बनाए जाएंगे, यानी उनका नवीनीकरण किया जाएगा। टोटल रेलवे स्टेशन का नंबर रखा गया है चार सौ, फोर हंड्रेड, और इसमें कम से कम दस हज़ार करोड़ की इन्वेस्टमेंट लगेगी। नेक्स्ट, ऑनलाइन डेटा और इंफॉर्मेशन कंपनी है एक ऑनलाइन डेटा की, जिसका नाम है कमोडिटी ऑनलाइन। कमोडिटी ऑनलाइन ने इनमें से कौन से बैंक के साथ एक टाई अप किया है, करार किया है, अनुबंध किया है, जिससे जो वेयर हाउस रिसिप्ट और कोलेटरल मैनेजमेंट सर्विसेज हैं उसके लिए लोन दिए जा सकें। इसके लिए इन्होंने फेडरल बैंक के साथ टाई अप किया है, फेडरल बैंक। हमारी जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है, वाणिज्य मंत्रालय, उसने अभी-अभी एक इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च की है प्लांटेशन क्रॉप्स के लिए, प्लांटेशन क्रॉप्स, और इसका शॉर्ट में बोलते हैं आर आई एस पी सी। तो इसने जो revenue insurance scheme for plantation crops है उसे मान्यता दे दी है आठ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। तो ये आठ डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से राज्यों के अंदर है? वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका तो तीनों में है, आंसर है ऑल ऑफ द अबव। इतना ही नहीं, इसके अलावा पांच और भी राज्य हैं जिसके अंदर ये हैं, तो केरल में है और असम, सिक्किम, तमिलनाडु, कई सारे राज्यों में। टोटल आप नंबर याद रख सकते हैं, आपसे एग्जाम में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं ये नहीं पूछेंगे या कौन-कौन से राज्य हैं नहीं पूछेंगे। टोटल नंबर है आठ। तो आठ राज्यों में आठ ऐसे जिले हैं जिनमें ये स्कीम लॉन्च की गई है, जिसका नाम है आर आई एस पी सी। और हमारी जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं वो है Nirmala Sitharaman, minister of commerce and industry. Parliament ने अभी-अभी एक, एक बिल में संशोधन किया है। इस बिल से अब जो दिहाड़ी है यानी वेजेस हैं वो नॉन कैश मोड में दी जा सकेंगी और इसके लिए वर्कर से परमिशन लेने की जरूरत भी नहीं है। देखिए, अगर हम कैशलेस india बनाना चाहते हैं तो जो दिहाड़ी मजदूर हैं, जो रोज का जो कमाते हैं, उनको जो पेमेंट है वो भी हमें कैशलेस करनी पड़ेगी। लेकिन अगर मजदूर उसके लिए ना माने तो अब लेकिन वर्कर से हमें परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी अगर कंपनी जिसमें दिहाड़ी मजदूर काम करते हैं वो उनको डायरेक्टली बैंक अकाउंट में पे कर सकती है और बिना वर्कर्स की परमिशन के। तो इसके लिए कानून में संशोधन किया गया है और ये कानून है the payment of wages act 1936। तो RBI की मॉनेटरी पॉलिसी आई है, रिजर्व बैंक ऑफ india जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, भारत का सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ india और गवर्नर है उर्जित पटेल। अब मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? मॉनेटरी पॉलिसी से जो पैसा सिस्टम के अंदर जाता है वो ये कंट्रोल करते हैं। आपको बताना है रेपो रेट कितना है। तो विमुद्रीकरण यानी डीमोनेटाइजेशन के बाद हर कोई एक्सपेक्ट कर रहा था कि RBI रेपो रेट को कट करेगी। कट क्यों करेगी? क्योंकि सिस्टम में पैसा कम है तो पैसा पुश करने के लिए आ, करेगी। क्योंकि रेपो रेट अगर कम होता है, रेपो रेट होता है जब बैंक RBI से लोन लेते हैं, इसको रीपर्चेज रेट भी बोलते हैं। तो अगर रेपो रेट कम हो गया तो बैंक्स RBI से आसानी से लोन लेंगे और बैंक्स फिर वो जनता को देंगे, तो जनता उसे खरीदारी करेगी, जो उत्पाद और सेवाएं यानी गुड्स एंड सर्विसेज उनके ऊपर वो खर्च करेगी, तो इससे गुड्स एंड सर्विसेज के दाम भी बढ़ेंगे लेकिन ग्रोथ भी होगी। तो जब ज़्यादा ग्रोथ चाहिए होती है तो हम रेपो रेट को कम कर देते हैं, और लेकिन इससे नुकसान ये है कि इन्फ्लेशन बढ़ जाता है। तो अगर इन्फ्लेशन को कम करना होता है तो रेपो रेट को हम बढ़ा देते हैं। तो ये सब तथ्य आपको पता ही होंगे। खैर, रेपो रेट कितनी है? रेपो रेट को चेंज ही नहीं किया, रेपो रेट है सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट और इसमें पांच रेट हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक होता है reverse repo rate. Reverse repo rate होता है जब RBI बैंक से उल्टा पैसा ले लेता है।
लोन के ऊपर, तो वो होता है reverse repo rate. Reverse repo rate है five point seven five percent, पाँच दशमलव सात पाँच प्रतिशत। Statutory liquidity ratio S L R कितना है? Twenty point five percent. S L R होता है जब जो बैंक होते हैं उन्हें एक पैसा सरकारी कंपनियों के अंदर या किसी भी सरकारी एंटरप्राइज के अंदर इन्वेस्ट करना होता है, उसे बोलते हैं स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। और कैश रिजर्व रेशो है चार परसेंट, दो हज़ार तेरह से चार परसेंट ही है। कैश रिजर्व रेशो होता है जो बैंक को RBI के पास रखवाना होता है, चार परसेंट। और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी भी पूछ सकते हैं, six point seven five percent. Marginal standing facility होती है जब बैंक्स को ओवरनाइट बहुत ही कम समय के लिए लोन चाहिए होता है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है भारत के अंदर, यानी विदेशी पूंजी निवेश, वो नवंबर के अंदर साठ परसेंट बढ़ गया और इसकी वैल्यू हो गई है four point six eight billion. कौन से देश से सबसे ज़्यादा पैसा आया भारत के अंदर? कौन से देश से भारत में सबसे ज़्यादा विदेशी पूंजी निवेश यानी एफडीआई आता है? तो ये देश है सिंगापुर। पहले नंबर पे सिंगापुर और फिर दूसरे नंबर पे मॉरिशियस, तीसरे नंबर पे यूके, चौथे नंबर पे यूएस। तो ये ऐसे याद रख सकते हैं, सिंगापुर, फिर मॉरिशियस, फिर यू, फिर यूके, फिर यूएस। इनमें से किस व्यक्ति को SBI पीओ रिक्रूटमेंट के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? SBI पीओ तो फॉर्म निकल गया है, आप उसकी तैयारी कर रहे होंगे, अस्सी दिन बचे हैं तो लग जाइए। और इसका ब्रांड एम्बेसडर बनी है खुद SBI की चेयरमैन अरुंधति भट्टाचार्य। अभी एक घंटे पहले मैं इनका इंटरव्यू देख रहा था, तो जो पांच बैंक मर्ज हो रहे हैं उसको इन्होंने काफ़ी पॉजिटिव स्टेप बताया। और अरुंधति भट्टाचार्य हैं SBI की chairman. Alan Simpson, Alan Simpson एक धारावाहिक था कॉमेडी का जिसका नाम था Steptoe and Son, Steptoe and Son. तो इसमें क्या थे बहुत फेमस, इसमें किस बतौर किस भूमिका, क्या कौन सी भूमिका निभाते थे स्टेप्टो एंड सन नाम के धारावाहिक में एलन सिम्पसन? तो एलन सिम्पसन इसमें थे स्क्रिप्ट राइटर, यानी इसकी जो कहानी लिखते थे वो एलन सिम्पसन लिखते थे। और एलन सिम्पसन कहाँ के थे? ब्रिटेन के थे। इनमें से कौन सा देश है जो नंबर वन बन गया है world's largest producer of solar power, यानी सौर ऊर्जा को, सौर ऊर्जा को ग्रहण करने वाला या उसका निर्माण करने वाला नंबर वन जो कंट्री है वो कौन सा है? 2016 में इस कंट्री ने सबसे ज्यादा सौर ऊर्जा डेवलप करी। कितनी करी? लगभग 77.42 गीगा वॉट. ये कंट्री है चाइना। और आपसे ये भी पूछेंगे india के बारे में, तो india में सौर ऊर्जा को अपनाने वाला राज्य सबसे नंबर वन पे रहा तमिलनाडु, दूसरे नंबर पे राजस्थान और तीसरे नंबर पे गुजरात। तमिलनाडु नंबर वन, दूसरे पे राजस्थान, तीसरे पे गुजरात 2016 के अंदर। तो अभी अभी एक कमेटी ऑफ सेक्रेटरी ये बनाई गई जिससे जो हमारी केंद्र सरकार की स्कीम है, प्रोग्राम है, वो एक स्पीड अप हो सके, उसको लागू करने में बेहतरी हो सके। तो आपको बताना है ये जो कमेटी ऑफ सेक्रेटरी बनी ये कौन सी स्कीम को लागू करने के लिए बनी। और ये हमारे जल संसाधन मंत्री हैं जो गंगा साफ करने के लिए भी, जो गंगा रिजुविनेशन और minister for water resources river development, इन, इनका नाम है उमा भारती, इन्होंने ये कम, कमेटी बनाई है, कमेटी ऑफ सेक्रेटरी, और ये बनी है नमामि गंगे के लिए, जो कि गंगा साफ करने के लिए प्रोग्राम है। खैर गंगा साफ नहीं हुई है। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने कहा है कि गंगा बिल्कुल भी साफ नहीं हुई और इसमें करोड़ों रुपए का धन खर्चा गया है, तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने सरकार से हिसाब मांगा है।
वीरप्पन, वीरप्पन एक मशहूर चंदन तस्कर था जो चंदन की चोरी करता था कर्नाटक और तमिलनाडु के जंगलों में, और तीन राज्यों की पुलिस भी मिलकर इसे नहीं पकड़ पाई बहुत लंबे समय तक। तो वीरप्पन को मारने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया था जिसका नाम था ऑपरेशन ककून। ऑपरेशन ककून जो लॉन्च किया था, इसकी पूरी कहानी इस किताब में लिखी है, वीरप्पन चेजिंग द ब्रिगेंड। इसको किसने लिखा है? इस किताब को लिखा है मिस्टर विजय कुमार ने। और विजय कुमार कौन है? विजय कुमार जो उस वक्त स्पेशल टास्क फोर्स थी वीरप्पन को मारने के लिए, उसके अध्यक्ष थे, उसके हेड थे। तो नाम है विजय कुमार। डेजर्ट फेस्टिवल, मरुस्थल का जो त्यौहार है, ये तीन दिवसीय त्यौहार है डेजर्ट फेस्टिवल। ये राजस्थान के कौन से शहर में मनाया जा रहा है? हर साल मनाया जाता है और February में अभी अभी ये मनाया गया जैसलमेर के अंदर। जैसलमेर जो जो बिल्कुल भारत के वेस्ट में है, यानी पाकिस्तान के एकदम नज़दीक है, और बैटल ऑफ लोंगेवाला भी हुई थी जैसलमेर को भारत से छीनने के लिए, लेकिन बैटल ऑफ लोंगेवाला में हमारी जीत हुई थी। और राजस्थान का सबसे बड़ा बॉर्डर है पाकिस्तान के साथ। जितने भी हमारे राज्य हैं जो पाकिस्तान से लगते हैं, जैसे राजस्थान, जैसे गुजरात, जैसे जम्मू कश्मीर, सबसे बड़ा बॉर्डर है राजस्थान का। तो चार राज्य हैं भारत के जिनका पाकिस्तान से बॉर्डर है, राजस्थान का है, पंजाब का है, जम्मू कश्मीर का है और गुजरात का है। इनमें से कौन सा बिल है जो हमारी education डिपार्टमेंट है उससे रिलेटेड है और संसद ने इसे मंजूरी दे दी है? इससे जो भारत के इंस्टीट्यूट हैं, कुछ इंस्टीट्यूट, उन्हें पूरी स्वायत्तता यानी ऑटोनॉमी मिल जाएगी। तो ये बिल है Indian Institute of Management bill, IIM bill 2017, और इसमें जो 20 आईआईएम है उन्हें स्वायत्तता प्रदान की गई है। इनमें से किस व्यक्ति को सोमालिया का नया प्रेसिडेंट चुन लिया गया है? कौन है सोमालिया के नए राष्ट्रपति? तो दो देश हैं जिनके नए राष्ट्रपति बने, एक तो सोमालिया और एक हाइती। सोमालिया के जो आ, सोमालिया की राजधानी है मोगादिशु, और सोमालिया एक उन सात देशों में से है जो डोनाल्ड ट्रंप ने बैन कर दिए हैं। मुस्लिम मेजॉरिटी यानी कि जो जिन कंट्रीज में मुस्लिम ज़्यादा हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसे सात देशों को बैन कर दिया है अमेरिका में आने से। उनमें से एक सोमालिया भी है। सोमालिया, ईरान, कई सारे देश हैं। और कुवैत मिडल ईस्ट का यानी मध्य पूर्व का एक देश है जिसने पांच मुस्लिम कंट्रीज को बैन कर दिया है एंटर करने से। तो दोनों तथ्य आपको याद रखने हैं। सोमालिया के जो नए राष्ट्रपति हैं वो बने हैं मोहम्मद अब्दुल्लाही फरमाजो, मोहम्मद अब्दुल्लाही फरमाजो। और इसका भी बता देता हूं, हाइती, हाइती के नए प्रेसिडेंट बने हैं जोवानल मोइस, जोवानल Moise. Intellectual property index आया है 45 देशों का, इसे दिया है अमेरिका के चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सेंटर यानी जीआईपीसी ने। तो 45 देशों में जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसमें भारत का क्या स्थान है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होता है जो आपकी क्रिएशन होती है। आप मान लीजिए एक गाना लिखते हैं वो भी आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, आप कोई लेक्चर लेते हैं वो भी आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। अभी ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, यानी इसको कोई मेरी परमिशन के बिना कमर्शियली या फ्रीली सर्कुलेट नहीं कर सकता। तो 45 देशों में भारत का स्थान है तिरतालीसवां, यानी नीचे से तीसरा, और भारत से नीचे सिर्फ दो ही कंट्री हैं। चवालीसवें नंबर पे है पाकिस्तान और पैंतालीसवें नंबर पे है वेनेजुएला।
तो भारत का स्थान है तिरालीसवां। इनमें से कौन सा प्राइवेट बैंक है जिसने कोलैबोरेट किया है? कंपनी है जिसका नाम है India Lends. India Lends company जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स हैं उनको, उनके साथ कोलैबोरेट करती है, उनको लोन देती है, क्रेडिट फैसिलिटी देती है। तो ये दोनों मिलके अब जो नए उद्योग हैं, एंटरप्रेन्योरियल वेंचर हैं, उनमें इन्वेस्ट करेंगे। तो इसके लिए कौन से प्राइवेट बैंक ने इसके साथ india लैंड्स कंपनी के साथ अनुबंध किया है? ये बैंक है आईडीएफसी बैंक। और आईडीएफसी बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है और इसके जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं यानी सीईओ वो हैं मिस्टर राजीव लाल। इसरो, फिर से ये इसरो news में आया। तो इसरो ये बहुत सारी जिंदगियां बचाने के लिए, एक मान लीजिए समुद्र है, समुद्र का जो तट होता है वहां पे लहर आती है, तो लहर आती है तब कोई दिक्कत नहीं है, जब लहर वापस जाती है तो अपने साथ बहुत ऐसी एक क्षमता रखती है जिससे वो लोगों को साथ ले जाती है और डुबो देती है। तो इसरो इस पर निगरानी रखेगा, इसीलिए इसने कौन सी एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ या कौन सी एक लाइफ गार्ड एजेंसी है जो जिंदगियां बचाती है उसके साथ एक टाई अप किया है, जिससे जो रिप टाइड होते हैं उनकी उनसे बचाया जा सके लोगों को। तो इस ऑर्गेनाइजेशन का, इस लाइफ गार्ड एजेंसी का नाम है दृष्टि लाइफ सेविंग। इनमें से कौन सा अमेरिका का बैंक है जिसने अपनी तीन कंप्लीटली ऑटोमेटेड ब्रांचेस खोली हैं? कंप्लीटली ऑटोमेटेड ब्रांचेस। तो ये ऑटोमेशन जो है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसकी वजह से जो जॉब्स हैं वो कट हो रहे हैं। वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि 69% जॉब्स हैं भारत के अंदर जो ऑटोमेशन की वजह से जा सकते हैं, ऑटोमेशन या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से जा सकते हैं। और इसके संकेत हमें दिख ही रहे हैं। इन्फोसिस ने जैसे 9000 लोगों को निकाल दिया नौकरी से। इन्फोसिस जो भारत की दूसरी सबसे बड़ी सूचना प्रौद्योगिकी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है, और ये बैंक भी अब ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं। बहुत सारे बैंक भारत में भी आपने देखा, आईसीआईसीआई बैंक ने अपना अलग रोबोट निकाला है, फिर लक्ष्मी नाम का रोबोट एक बैंक ने निकाला था। तो इस तरह के जो रोबोट्स वगैरह की मदद ली जा रही है। और ये बैंक है बैंक ऑफ अमेरिका, जिसने अपनी तीन ऐसी शाखाएं खोली हैं जो कंप्लीटली ऑटोमेटेड है। अमेरिका के अटॉर्नी जनरल किसे बनाया गया है? डोनाल्ड ट्रंप का जो कैबिनेट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और डोनाल्ड ट्रंप के कैबिनेट में कोई भी आदमी हो, चाहे वो आ, माइकल फ्लिन हो, माइकल फ्लिन हट गए हैं, माइकल फ्लिन थे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, तो इनके खिलाफ एक मीडिया का कैंपेन था, ऐसा कहा जा रहा था कि रशिया के साथ मिल गए थे, इनको हटा दिया डोनाल्ड ट्रंप ने, इनका जो रेजिग्नेशन है वो स्वीकार कर लिया। और जेम्स माटिस हैं, डैन कोट्स हैं, रेक्स टिलरसन हैं जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। तो पूरा का पूरा जो डोनाल्ड ट्रंप का कैबिनेट है बहुत इंपॉर्टेंट है। और अटॉर्नी जनरल बनाया गया है मिस्टर जेफ सासियों को। मिस्टर जेफ सासियों ये एक अलाबामा से हैं और रिपब्लिकन सेनेटर। नेक्स्ट, यूरेनियम के भारत के कौन से उत्तर पूर्व राज्य में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में यूरेनियम यूरेनियम के भंडार मिले हैं? यूरेनियम के भंडार भारत के कौन से नॉर्थ ईस्ट स्टेट में मिले हैं? ये मिले हैं मेघालय के अंदर, मेघालय जिसकी राजधानी है शिलोंग।
इनमें से रिजर्व बैंक ऑफ india ने कितने part time non official director उनका चयन किया है, उनको नियुक्त किया है? कितने part time non official director नियुक्त किए हैं? एक है मिस्टर राजीव कुमार, एक है अशोक गुलाटी और एक है मनीष सबरवाल। तो टोटल नंबर है तीन। गंजेबे दिबाबा, ये एक महिला हैं और धावक हैं, लॉन्ग और मिडल डिस्टेंस रनर हैं ये। इन्होंने 2000 मीटर मार्क में जो है वो रिकॉर्ड टाइम वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ये इनका छठा वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तो गंजेबे दिबाबा ने जो 2000 मीटर में वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ा है वो तोड़ा है रोमानिया की धावक उनका। और रोमानिया की जो धावक है जिनका रिकॉर्ड तोड़ा है उनका नाम है गैब्रियाला सजाबो। तो आपको बताना है गंजेबे दिबाबा कौन से देश की हैं? ये हैं इथोपिया की, जो अफ्रीका का देश है, इसकी राजधानी है एडिस अबाबा। इनमें से कौन से क्रिकेट खिलाड़ी हैं जिन्होंने फर्स्ट क्लास यानी डोमेस्टिक क्रिकेट जो होता है हमारा, जैसे रणजी ट्रॉफी होता है, ये सब डोमेस्टिक क्रिकेट के अंदर आते हैं, तो इनमें से कौन से खिलाड़ी ने अभी अभी एक रिकॉर्ड बना दिया? इन्होंने 21 पारियों में 1605 रन बना दिए और ये एक रिकॉर्ड है क्योंकि इससे पहले जो रिकॉर्ड था वो था 28 पारियों में 1604 रन का, जो था चंदू बोर्डे का। तो इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है चेतेश्वर पुजारा ने। इनमें से कौन सा भारत का उत्तर पूर्वी राज्य है जहां इलेक्ट्रॉनिक कैबिनेट सोल्यूशन लॉन्च हो रहा है? इलेक्ट्रॉनिक कैबिनेट यानी कि जो कैबिनेट की मीटिंग हुआ करेंगी इस राज्य के अंदर वो डिजिटली हुआ करेंगी। इससे एक मीटिंग का जो टाइम है चार से पाँच घंटे होता है, लेकिन डिजिटली होगा सिर्फ तीस मिनट से नब्बे मिनट तक। तो जो एफिशिएंसी है वो बढ़ेगी और ये डिसीजन लिया है अरुणाचल प्रदेश ने। अरुणाचल प्रदेश बहुत ज़्यादा news में रहा, इसकी राजधानी ईटानगर है और अरुणाचल प्रदेश का एक हिस्सा है जो डिस्प्यूटेड है इंडिया चाइना के बीच में, जिसको बोलते हैं तवांग। अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं पेमा खंडू। ये bjp में मिल गए थे तो अरुणाचल प्रदेश में bjp की सरकार है। मशहूर स्वतंत्रता सेनानी और ताम्रपत्र इनको मिला हुआ है स्वतंत्रता की जो जंग है उसमें अपने कंट्रीब्यूशन के लिए। इनका नाम है रचरला साम्राज्यम। इनका भी अभी निधन हो गया। कौन से राज्य से थे रचरला साम्राज्यम? ये थे आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश में कहां से थे? विशाखापट्टनम से ये थे। रिजर्व बैंक ऑफ india ने एक कमेटी बनाई है। ये कमेटी भारत में जो साइबर सिक्योरिटी है उस पर फोकस करेगी। तो साइबर सिक्योरिटी जैसे जैसे हम डिजिटल हो रहे हैं, लेकिन डिजिटल में जो अटैक होते हैं उनसे हमें सावधान रहना होगा। इस पर कमेटी काम करेगी। इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ india ने एक डिसिप्लिनरी पैनल बनाया है या कमेटी बनाई है। इस कमेटी की हेड कौन होंगी? इस कमेटी की हेड होंगी Meena Hemchandra. International association of athletics federation ने इनमें से कौन से देश के खिलाड़ियों को बैन कर दिया है? अब वो लंदन वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में हिस्सा नहीं ले सकते क्योंकि प्रतिबंधित दवाओं का सेवन कर रहे थे, ड्रग्स ले रहे थे, डोपिंग कर रहे थे, इसलिए आईएएफ ने रशिया के खिलाड़ियों को बैन कर दिया है लंदन वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट करने से। रशिया की राजधानी है मॉस्को, यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और यहाँ की करेंसी है रूबल।
आगे बढ़ते हैं। अभी अभी एक कमेटी बनी है जिसमें 33 मेंबर हैं और ये सागरमाला जो प्रोजेक्ट है इसको कंप्लीट करने के लिए बनी है, इसको जल्दी से जल्दी कंप्लीट किया जाए, इस पे फोकस करेगी। 33 मेंबर है इस कमेटी में। इस कमेटी के हेड कौन होंगे? इस कमेटी के हेड होंगे आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू, जो कि तेलुगु देशम पार्टी के हैं। इनमें से कौन सी एफएमसीजी यानी फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड बनाने वाली कंपनी है जिसके अंदर सरकार ने अपना 2% हिस्सा बेच दिया है life insurance corporation of India LIC को लगभग लगभग 7000 करोड़ रुपए में? ये कंपनी है आईटीसी। बहुत सारे प्रोडक्ट बनाती है आईटीसी, जैसे आशीर्वाद आटा, जैसे बहुत सारी सिगरेट आती हैं इसकी, तो indian टोबैको कंपनी है, शॉर्ट में बोलते हैं आईटीसी। होटल भी हैं इनके, आईटीसी मौर्या एटसेट्रा। तो आंसर है L I I T C. I T C में सरकार का, सरकार ने अपना 2% हिस्सा 7000 करोड़ रुपए में लगभग एलआईसी को बेच दिया है। इनमें से कौन सा देश है जिन्होंने भारत में हरित क्रांति के जनक यानी father of green revolution in India M S Swaminathan ji को सम्मानित किया है मेडल देकर? तो इन्हें गवर्नर जनरल्स मेडेलियन दिया है कृषि में अपने योगदान के लिए, और ये दिया है कनाडा ने। कनाडा के जो हेड ऑफ स्टेट हैं वो हैं जस्टिन ट्रूडो, जो अभी अभी डोनाल्ड ट्रंप से मिले थे। जस्टिन ट्रूडो, कनाडा की राजधानी है ओटावा। इनमें से कौन से देश के साथ भारत ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो फ्लाइट रिस्ट्रिक्शन है, यानी कि जो उड्डयन विभाग है उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको कम किया है, यानी जो फ्लाइट है वो आसान कर दी है इस देश से, कानूनों को थोड़ा सा कम किया गया है, जिससे दोनों देशों के बीच में जो ट्रेड है, बिजनेस है वो बढ़ सके और पर्यटन बढ़ सके। तो ये किया है यूके के साथ। और यूके की जो हेड ऑफ स्टेट है वो है थेरेसा मायर और थेरेसा मे। और यूके किसको बोलते हैं? नॉर्दर्न आयरलैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और इंग्लैंड को मिला के बोलते हैं यूके। और अगर आप सिर्फ वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड को मिला देंगे तो इसे बोलते हैं ब्रिटेन, यानी कि ब्रिटेन में नॉर्दर्न आयरलैंड जोड़ दो तो उसे बोलते हैं यूके। और वेल्स की राजधानी है कार्डिफ, स्कॉटलैंड की एडिनबर्ग और इंग्लैंड की लंदन। इनमें से कौन से राज्य की राजधानी में ग्लोबल म्यूजिक और डांस फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है? मैं सवाल को रिपीट कर देता हूं। इनमें से कौन से राज्य की राजधानी में इसमें लगभग 10,000 लोग हिस्सा लेंगे, और ये है अमरावती। और अमरावती किसकी राजधानी है? आंध्र प्रदेश की नई राजधानी है। इनमें से कौन से दो पायलट प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए सरकार ने पासपोर्ट सेवा केंद्र को लॉन्च करने का निर्णय लिया है? कितने और? यानी जो पासपोर्ट सेवा केंद्र हैं वो ये होते हैं कि आप पास, ऑनलाइन पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, फिर आप अपॉइंटमेंट ले सकते हो, फिर आप जाके अपना पासपोर्ट बनवा सकते हो। तत्काल में बनवाओगे तो और जल्दी आ जाएगा, लेकिन थोड़ा सा पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा। तो पासपोर्ट सेवा केंद्र बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है पासपोर्ट की, ग्लोबलाइजेशन की वजह से विदेशी पर्यटन में बढ़ावा हुआ है, और इसके लिए जो पासपोर्ट की डिमांड है वो बढ़ गई है। इसको पूरा करने के लिए पासपोर्ट सेवा केंद्र खोले जाएंगे, और कितने खोले जाएंगे जो पहले हैं उनके अलावा, तो ये खोले जाएंगे 56 और।
इनमें से कौन से पंजाबी सिंगर हैं, पंजाबी फोक सिंगर, जिन्हें संयुक्त राष्ट्र संघ ने अपने ह्यूमन ट्रैफिकिंग से लड़ने के लिए जो कैंपेन लॉन्च करेगी उसके लिए सिलेक्ट किया है? तो तीन सिंगर हैं जो सिलेक्ट हुए हैं भारत से। एक तो हैं सोनू निगम, एक हैं म्यूजिक म्यूजिशियन गाते भी हैं और म्यूजिक डायरेक्टर भी हैं ए आर रहमान, लेकिन पंजाबी सिंगर पूछा है तो इनका आंसर है सतिंदर सरताज। सरकार ने अभी अभी आधार कार्ड को कंपलसरी कर दिया है जो खाद्यान्न वितरण के लिए स्कीम है पीडीएस, उसके लिए। अगर आपको पीडीएस में सब्सिडाइज फूड ग्रेन मिल रहे हैं फूड सिक्योरिटी एक्ट में, तो उसके लिए आधार कार्ड अब जरूरी हो गया है। लेकिन कौन से राज्य हैं या एक या उससे ज़्यादा जिसमें ये कंपलसरी नहीं है, आधार कार्ड को कंपलसरी नहीं किया गया है कौन कौन से राज्यों में? तो इसमें एक है जम्मू कश्मीर, एक असम और एक मेघालय। तो आंसर है ऑल ऑफ द अबव. तीनों के नाम याद रखिए, असम, मेघालय और जम्मू कश्मीर। असम की राजधानी है दिसपुर, मेघालय की शिलोंग और जम्मू कश्मीर की श्रीनगर। दुनिया की पहली ब्रेल एटलस, आप जानते हैं कि जो लुई ब्रेल हैं उन्होंने बनाई थी ब्रेल भाषा, जिससे जो दृष्टिहीन है वो भी पढ़ सकते हैं। तो दृष्टिहीनों के लिए ब्रेल भाषा में जो एटलस है वो लॉन्च की गई है। ऐसा पहली बार हुआ है वर्ल्ड में कि एटलस, एटलस होता है जिसमें दुनिया के नक्शे होते हैं, उसे बोलते हैं एटलस। नक्शों का समूह उसे एटलस बोला जाता है। तो दुनिया की पहली दृष्टिहीनों के लिए एटलस लॉन्च हुई है भारत के अंदर। और इसे लॉन्च किसने किया? हमारे जो मिनिस्टर हैं इसके लिए वो हैं doctor Harshvardhan, minister for science और टेक्नोलॉजी, यानी विज्ञान और अनुसंधान के लिए, तकनीक के लिए जो हमारे मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने इसे लॉन्च किया। 11 मिलियन मिशन ये लॉन्च करा हमारे खेल मंत्री, minister of state for sports and youth affair with independent charge Vijay Goyal ji ने। 11 मिलियन, इसमें 11 मिलियन बच्चे हैं जिन्हें फुटबॉल का प्रोत्साहन दिया जाएगा, फुटबॉल सिखाया जाएगा, फुटबॉल खिलाया जाएगा 11 मिलियन बच्चों को। तो ये कौन से खेल के लिए किया, तो ये पूछा है, तो आंसर है फुटबॉल। इनमें से कौन सा केरल का उत्पाद है, प्रोडक्ट है, जिसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिल जाता है तो वो कानूनी वैध हो जाता है, लीगल राइट उसके प्रोटेक्ट हो जाते हैं। तो ये किया गया है नीलंबुर टीक के लिए। नीलंबुर टीक जो है ये केरल की बहुत ही मशहूर एक टीक, बहुत ही स्ट्रांग है ये टीक। और केरल की बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग मिला हुआ है, जैसे चंगली कूदन केला है, जैसे ट्रावनकोर का गुड़ है, जैसे तिरूर का जो पान का पत्ता है। लेकिन सबसे पहला जो केरल का प्रोडक्ट था जिसे ये सम्मान मिला था वो है पोकाली चावल, Pokkali rice. BRICS summit, BRICS summit होगा इस साल। ब्रिक्स समिट में पांच देश हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। तो 2017 में ये होगा और ये अक्टूबर में होगा, अक्टूबर के आसपास होगा। चाइना के अंदर होगा जियामेन में। तो आपको ये बताना है कि जो ब्रिक्स समिट होगा ये इसका थीम इस बार क्या रखा गया है, ब्रिक्स समिट का थीम क्या होगा? ब्रिक्स समिट का इस बार जो थीम रखा गया है वो है BRICS stronger partnership for brighter future, stronger partnership for a brighter future.
और अंडर 17 वर्ल्ड कप ये india के अंदर होगा इस बार, आप सब जानते ही हैं, 6 से 28 अक्टूबर 2017 india के अंदर होगा under 17 football world cup FIFA. इस बार इसका ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है? मैस्कॉट होता है एक जानवर, जो जानवर उस देश की संस्कृति से रिलेटेड होता है, कल्चर से एसोसिएट होता है। तो इस जानवर का नाम रखा गया है खेलेओ। और ये खेलेओ क्या है? खेलेओ एक बाघ है, लेपर्ड है, leopard. Confederation of Indian industry ने एक अभी अभी एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, इसमें जो ट्रेड फैसिलिटेशन इन सर्विसेज यानी टीएफएस एग्रीमेंट है वो भारत ने प्रेजेंट किया किस ऑर्गेनाइजेशन को? तो ये इन्होंने प्रेजेंट किया वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को, जिसका हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कब बना था? 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को बना था world trade organisation. Nobel prize जीत चुके वो कौन से साइंटिस्ट हैं जिन्होंने एमआरआई को डेवलप किया था? Magnetic resonance imaging three picture देता है, सीटी स्कैन थ्री पिक्चर नहीं दे पाता, इसीलिए एमआरआई डेवलप हुआ था, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, और इसको डेवलप किया था पीटर मैंसफील्ड ने, इनका अभी अभी निधन हो गया। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और पीटर मैंसफील्ड कौन से देश के थे? ये थे यूके के। पीयूष गोयल, ये हमारे कई सारे चीज़ों के मंत्री हैं, जैसे कोयला मंत्री हैं, बिजली मंत्री हैं। तो जो पीयूष गोयल जी हैं, minister of state for power, coal, renewable energy यानी जैविक ऊर्जा, माइंस यानी खदानें। पीयूष गोयल जी ने एक मोबाइल ऐप को लॉन्च करा है अभी अभी, जिससे जो माइनिंग सेक्टर है, जो खदानों खदानें हैं जिनमें कोयला निकाला जाता है, उन समय पारदर्शिता आ सके, जिससे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट किया जा सके। तो पीयूष गोयल जी ने जो ये ऐप लॉन्च करी है, इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है ताम्र, T A M R A। और ताम्र की फुल फॉर्म क्या है? ताम्र की फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, इसकी फुल फॉर्म है ट्रांसपेरेंसी इन, आ, मैं इसकी फुल फॉर्म यहाँ लिख देता हूँ, ट्रांसपेरेंसी टी से, ए एम मतलब ऑक्शन मॉनिटरिंग यानी कि जो नीलामी है उस उसको मॉनिटर किया जाएगा, और आखिरी है आर ए, तो आर ए है रिसोर्स ऑगमेंटेशन यानी जो संसाधन है उन्हें बढ़ाया जाएगा, ताम्र। इनमें से कौन सी सूचना प्रसारण टेक्नोलॉजी तकनीक की कंपनी है जिसने फिनलैंड की कंपनी कॉमटेल को खरीद लिया है तीन सौ इकहत्तर मिलियन डॉलर में, यानी लगभग 2100 करोड़ रुपए में खरीद लिया है? तो ये कंपनी है नोकिया। नोकिया भी फिनलैंड की कंपनी है, स्कैंडिनेवियन कंट्री है, इसकी राजधानी है हेलसिंकी। इनमें से कौन से पहले भारतीय बैट्समैन बने जिन्होंने 4 Test Series में लगातार दोहरा शतक लगाया है? ये ऐसा करने वाले पहले भारत के बैट्समैन बने हैं, इनका नाम है विराट कोहली। और अभी अभी आईसीसी की लिस्ट आई थी, उसमें जो दुनिया के नंबर 1 टी ट्वेंटी बैट्समैन है वो भी हैं विराट कोहली। और अगला सवाल, एलआईसी यानी life insurance corporation of India Bharat की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है, इसने 3 मैनेजिंग डायरेक्टर्स में से एक अभी अभी अपॉइंट हुआ है, नियुक्त हुआ है, और ये अपॉइंटमेंट किया है कैबिनेट अपॉइंटमेंट कमेटी ने। इनका नाम क्या है? एलआईसी में जो मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं 3, उनमें से एक अपॉइंट किया गया है हेमंत भार्गव को।
और राष्ट्रीय महिला संसद यानी नेशनल वुमेन्स पार्लियामेंट आयोजित की गई, की जाएगी, अभी आयोजित नहीं की गई है। इसमें 401 लेजिस्लेटर, 300 सोशल और कॉर्पोरेट सेक्टर वुमेन और इक्यानवे सांसद हिस्सा लेंगी। महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट होगा अमरावती के अंदर, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती के अंदर, यही पूछा है। 2017 का जीएसएमए वर्ल्ड मोबाइल कांग्रेस ये कहां पर ऑर्गेनाइज हुआ अभी अभी? ये दुनिया का सबसे बड़ा इवेंट होता है जिसमें मोबाइल कंपनियां हिस्सा लेती हैं और ये आयोजित हुआ बार्सिलोना में, जो स्पेन के कैटालुनिया के अंदर एक, एक शहर है। स्पेन, स्पेन की राजधानी है मैड्रिड। हमारे जो, हमारा जो केमिकल और फर्टिलाइजर, रसायन विज्ञान और रसायन और खाद का जो मंत्रालय है उसके मिनिस्टर और हमारे जो पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर हैं, दो दो पोर्टफोलियो इनके पास, अनंत कुमार, इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च करा है जिसका नाम है नेशनल युवा कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंडर ये ओरिएंटेशन प्रोग्राम है। इसमें प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र लगाए जाएंगे। जन औषधि केंद्र होते हैं जहां पे दवाइयां सस्ती मिलती हैं गरीब लोगों को, उनको बोलते हैं जन औषधि केंद्र। कितने जन औषधि केंद्र खोले जाएंगे, कितने खोले जाएंगे, ये अनाउंसमेंट की अनंत कुमार ने। इनका नंबर है 1000। और थ्री डी प्रिंटिंग प्रोवाइड करने वाली पहली कंपनी है भारत की जिसका नाम है इंटेक डीएमएलएस। इसने भारत का पहला स्वनिर्मित यानी indigenous made in India jet engine series launch करी है। इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा गया है पोयोर जेट। इनमें से कौन सा सरकारी बैंक है जिसने एक सप्लाई चेन फाइनेंसिंग प्रोडक्ट जो लघु उद्योग हैं यानी जो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज हैं डायमंड इंडस्ट्री के अंदर, उसके लिए लॉन्च किया है? तो आप ये क्वेश्चन से ही कर सकते हैं, डायमंड इंडस्ट्री कहाँ पे है? सूरत यानी गुजरात ज़्यादातर। तो आंसर है बैंक ऑफ बड़ौदा। तो बड़ौदा मैं बता चुका हूँ, बड़ौदा वडोदरा में इसका हेडक्वार्टर है। एक कमेटी अभी अभी बनी है जो आप जानते हैं हमारा जो डिफेंस है, हमारा जो सुरक्षा विभाग है, उसमें जो प्रोक्योरमेंट होते हैं, जो हथियार खरीदे जाते हैं, जो लॉजिस्टिक्स है, उसके अंदर जो करप्शन है, भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है, इसको कम करने के लिए, पारदर्शिता लाने के लिए एक कमेटी बनाई गई है जो खरीद फरोख्त पे जो डिफेंस सेक्टर में होती है उस पर नज़र रखेगी। तो इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा है डीपीओ यानी डिफेंस प्रोक्योरमेंट ऑर्गेनाइजेशन, और हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं मनोहर पारिकर। सेबी का नया चेयरमैन कौन बना है? ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेबी होता है securities and exchange board of India, जो हमारा मार्केट रेगुलेटर है, और आ, सेबी के जो नए चेयरमैन हैं वो बने हैं IAS senior IAS officer Ajay Tyagi, 1984 IAS Himachal Pradesh cadre के आईएएस ऑफिसर हैं अजय त्यागी, और इन्होंने रिप्लेस किया है मिस्टर यूके सिन्हा को, और ये नौवे सेबी के चेयरमैन होंगे, नाइन्थ। अगला सवाल, इनमें से कौन से राज्य ने डिसाइड किया है कि वो एक वाइल्ड सेंचुरी बनाएगा जहाँ पे मूगा और मूगा नाम का जो सिल्क होता है, रेशमी कपड़ा होता है, रेशमी धागा, मूगा, एरी, इन सबको सपोर्ट किया जाएगा, इनको बढ़ाया जाएगा। इसके लिए बहुत मेहनत ये राज्य कर रहा है। 25 लाख पेड़ लगाए जाएंगे और ये 25 लाख पेड़ इसलिए लगाए जाएंगे क्योंकि जो रेशमी कीड़े होते हैं वो इन पेड़ों पर रहते हैं। तो ये निर्णय लिया असम ने। असम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, सर्बानंद सोनोवाल है यहाँ के मुख्यमंत्री। इनमें से भारत का कौन सा एयरपोर्ट है जिसे अपने जो एनवायरनमेंट है, सस्टेनेबिलिटी उसके लिए अवार्ड मिला है। और ये अवार्ड कौन सा है? ये अवार्ड इन्हें दिया centre for Asia Pacific aviation यानी कापा ने। इसको बोलते हैं chairman's order of merit award. तो यानी कि जो एनवायरनमेंट डैमेज है वो ये बहुत कम करता है, जलवायु परिवर्तन में इसका जो रोल है बहुत कम है, इसके लिए इसे अवार्ड दिया गया है। ये है जी एच I A L यानी कि G M R Hyderabad international airport, जो राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को भी ऑपरेट करता है। पाँच दिवसीय मल्टीनेशनल बहुत सारे देशों की एक नेवी एक्सरसाइज हुई कराची के अंदर, सैंतीस देशों ने इसमें हिस्सा लिया। क्या नाम था इस एक्सरसाइज का? बहुत सारे देश मिलकर आपस में एक्सरसाइज करते रहते हैं, भारत भी बहुत सारी एक्सरसाइज करता रहता है। तो पाकिस्तान के अंदर ये एक्सरसाइज हुई, इसमें थर्टी सेवन कंट्रीज ने हिस्सा लिया और इसका नाम रखा गया अमन, अमन सत्रह। हमारी जो केंद्र सरकार है उसने एक टास्क फोर्स बनाई है जो ये चेक करेगी कि जो कंपनी है वो पैसों का, पैसों की धांधली तो नहीं करती, उनकी मनी लॉन्ड्रिंग तो नहीं करती और टैक्स की चोरी तो नहीं करती। तो आपको बताना है इसके लिए कौन सा जो कानून है वो लागू किया गया है टास्क फोर्स को बनाने के लिए। तो इस कानून का नाम है बेनामी ट्रांजैक्शन अमेंडमेंट एक्ट 2016। हम एक बेनामी ट्रांजैक्शन के ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी बनाएंगे। भारत ने अभी अभी एक advance air defence interceptor missile बनाई है। ये इस मिसाइल का मतलब ये है कि जब कोई देश अगर हमारे ऊपर मिसाइल मारेगा, मिसाइल दागेगा, तो ये इंटरसेप्टर मिसाइल है उसको हवा में ही मार देगी। इस मिसाइल का नाम क्या रखा गया है? Advance air defence interceptor missile, इसका नाम रखा गया है अश्विन। हमारा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी एचआरडी मिनिस्ट्री है उसने 2018 से एक ही एंट्रेंस टेस्ट होगा। कौन कौन से एग्जाम के लिए वन एंट्रेंस टेस्ट होगा 2018 से? तो टीचिंग के लिए, इंजीनियरिंग के लिए या आर्किटेक्चर के लिए। तो ये हमारा जो मंत्री हैं इसके वो हैं प्रकाश जावड़ेकर, और एक ही टेस्ट होगा जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेज हैं और आर्किटेक्चर के कॉलेज हैं उनके लिए। तो आंसर है टू एंड थ्री। तो इंजीनियरिंग के लिए जो एग्जाम होता है और ये जो निर्णय लिए गया, लिया गया, ये ए आई सी टी ई को भी बता दिया गया है। इनमें से कौन से फेमस सैंड आर्टिस्ट हैं? ये मिट्टी के पुतले बनाते हैं समुद्र के किनारे और बहुत ही फेमस हैं। इनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ गया है क्योंकि इन्होंने दुनिया का सबसे लंबा जो मिट्टी का पुतला बनाया, 48 फीट और 8 इंच लंबा ये पुतला था। ये उड़ीसा के हैं और पूरी बीच पे ये बनाते हैं। इनका नाम है सुदर्शन पटनायक। हमारे जो माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर हैं मुख्तार अब्बास नकवी, इन्होंने एक एग्जीबिशन लॉन्च किया है जिसमें जो हमारे आर्टिजान्स हैं, जो आर्टिस्ट हैं, वो माइनॉरिटी कम्युनिटी के, वो अपनी प्रतिभा को दिखा पाएंगे, उनको नेशनल और इंटरनेशनल एक्सेस प्रोवाइड किया जाएगा। इस एग्जीबिशन का, इस प्रदर्शनी का नाम क्या रखा गया है? इसका नाम है हुनर हाट। हुनर हाट। मादागास्कर देश के लिए भारत का नया राजदूत किसे अपॉइंट किया गया है, किसे नियुक्त किया गया है? मादागास्कर। तो मादागास्कर देश, आई होप आप जानते हो ये कहाँ है। मादागास्कर एक छोटा सा टापू है और इसकी राजधानी है अंताना नारीवो, अंताना नारीवो। और यहाँ पे जो मुद्रा चलती है उसको बोलते हैं मालागासी अरियारी। इसके लिए राजदूत बनाया गया है मिस्टर सुबीर दत्ता को।
कोलकाता स्थित हिंदुस्तान मोटर ने अपनी एम्बेसडर गाड़ी, एम्बेसडर ये वही गाड़ी है जो पहले चलती थी, एम्बेसडर और फिएट उस वक्त दो ही गाड़ियाँ होती थी। फिएट गाड़ी जो है वो इटली की कंपनी की है, इट, फिएट इटली की कंपनी है। ब्रांड जो एम्बेसडर गाड़ी है ये 80 करोड़ रुपए में सिर्फ बेच दी है कौन सी फ्रेंच कंपनी को। तो ये 80 करोड़ में बेची है एम्बेसडर गाड़ी प्यूजोट को। रेनॉल्ट भी एक फ्रेंच कंपनी है। जो international day of womens and girls in science, महिलाओं के लिए और लड़कियों के लिए जो इंटरनेशनल डे ऑब्जर्व किया गया 11 फरवरी को, इस बार इसका थीम क्या था? सो, 2016 में इसका थीम था transforming the world parity in science, लेकिन इस बार 2017 में latest इसका थीम है gender science and sustainable development the impact of media. ग्यारहवा अभी अभी कॉन्फ्रेंस हुआ, एग्जीबिशन हुआ, international aerospace and defence exhibition aero India 2017 इसका नाम था। ये भारत के कौन से शहर में आयोजित किया गया? जिस जगह पे ये हुआ उसका नाम है Yelahanka, Y E L A H A N K A, और ये जगह है बेंगलोर में। इनमें से कौन सा आईआईटी है, indian इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो क्वालिटी और रिलायबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए एक स्कूल बना रहा है? ये एक अलग तरह का विभाग होगा क्वालिटी और रिलायबिलिटी के लिए, जिसमें तीन चीजें इंप्रूव होंगी, प्रोसेस, प्लेनेट और पीपल, जिन्हें बोलते हैं थ्री पी। तो ये बना रहा है आईआईटी खड़गपुर, आईआईटी खड़गपुर। हम हर साल राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस यानी नेशनल प्रोडक्टिविटी वीक सप्ताह, राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह मनाते हैं 12 से 18 फरवरी हर साल। इस बार इसका थीम क्या था? इस बार इसका थीम क्या था? इसका थीम था फ्रॉम वेस्ट टू प्रॉफिट्स, यानी कचरे से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। किस चीज के through? Reduce, recycle and reuse, इसको बोलते हैं three R. Minister of state for information and broadcasting, minister of state हैं सूचना प्रसारण के लिए कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौर, इन्होंने विमोचन किया, उद्घाटन किया सत्रहवें अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार का जो आतंकवाद से निपटने के लिए था। कौन से राज्य में ये आ, मनाया गया, ये ऑर्गेनाइज किया गया? इसको ऑर्गेनाइज किया गया मानेसर में, और मानेसर है हरियाणा में, गुड़गांव में। इनमें से कौन से दो भारत के प्लेयर हैं जिन्हें एनबीए और एफआईबीए ने अपने बास्केटबॉल विदाउट बॉर्डर यानी बीडब्ल्यूबी कैंप जो न्यू ऑरलियंस अमेरिका में होगा उसके लिए चुना है? इन दो खिलाड़ियों का नाम है आशय वर्मा और प्रियंका प्रभाकर। मैं रिपीट करता हूं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आशय वर्मा और प्रियंका प्रभाकर। तो एनबीए जो ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन इसे बोलते हैं, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। और जो फीबा है यानी फीबा यानी जो इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन फीबा, इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है।
सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस यानी सीएसओ के हिसाब से भारत का जो इंडस्ट्रियल आउटपुट है वो कितने परसेंट से कम हो गया विमुद्रीकरण के कारण दिसंबर 2016 में, और ये budget के अंदर भी बताया गया था 0.4% से हमारा इंडस्ट्रियल आउटपुट कम हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट फंड बनाया जाएगा हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी विभाग द्वारा। Department of electronics and IT जो है इसको डीटी बोलते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक्स, अ, डीटी डिपार्टमेंट जो है इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय वो बनाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट फंड। ये एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए बनाया जाएगा। इसमें 6,831 करोड़ रुपए का कोष धन रखा जाएगा। आपको बताना है ये, अ, ये किसने अप्रूव किया है। तो अगर आप जानते हैं हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मिनिस्टर कौन है, वो है रविशंकर प्रसाद। इतना ही नहीं, वो हमारे कानून मंत्री भी हैं यानी लॉ मिनिस्टर भी हैं। अमेरिका ने, यूनाइटेड स्टेट्स ने अभी अभी सक्सेसफुल अपना फायर किया एक बहुत ही ताकतवर मिसाइल। ये भी, अ, ये बहुत इंपॉर्टेंट मिसाइल है। ये कौन से देश के साथ मिलके लॉन्च किया है, फायर किया है और इसका प्रशिक्षण किया गया। इस मिसाइल का नाम है standard missile 3 block two A interceptor और ये प्रशांत महासागर के अंदर ये किया गया, हवाई के अंदर। ये इन्होंने किस देश के साथ मिलके बनाई है? ये बनाई है जापान के साथ मिलके इसका प्रशिक्षण किया गया। और ये दक्षिण चीनी सागर के अंदर दोनों कंट्री एक दूसरे को सहयोग दे रहे हैं चाइना से निपटने के लिए। फीफा जो सारे फुटबॉल मैच करवाता है वर्ल्ड लेवल पे, जैसे फीफा वर्ल्ड कप करवाता है, इसको बोलते हैं federation international de football association. इन्होंने अपना एक एम्बेसडर बनाया है पूरे वर्ल्ड में फुटबॉल को प्रमोट करने के लिए और अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए। किस खिलाड़ी को बनाया है? Zinedine Zidane, Pele, Diego Maradona, David Beckham. Zinedine Zidane France के मशहूर मिडफील्डर थे, पेले ब्राजील के, डिएगो माराडोना अर्जेंटीना के और डेविड बेकम इंग्लैंड के। चारों ही बहुत महान खिलाड़ी हैं और इसके लिए इन्होंने बनाया डिएगो माराडोना को, जो कि अर्जेंटीना के खिलाड़ी थे। बहुत सारे क्लब के लिए खेलते थे, जैसे नेपोली, ब्यूनोस, जैसे रिवर प्लेट वगैरह, कई सारे क्लब थे जिनके लिए डिएगो माराडोना खेलते थे। और एक बात और याद रखनी है आपको इसके अंदर, फीफा, फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। फीफा का हेड हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड में, और स्विट्ज़रलैंड में कहाँ है तो ज्यूरिक के अंदर है। और फीफा के जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है ये भी पूछेंगे, इनका नाम है Gianni Infantino. Very very important question, Gianni Infantino है इटली के। भारत एक कॉन्फ्रेंस आयोजित करेगा आसियान देशों के साथ मिलके, ये कब होगी? और ये आतंकवाद से निपटने के लिए होगी, जैसे खासकर जो इस्लामिक स्टेट है आइसिस, उसका जो थ्रेट है उसको कम करने के लिए, आपसी सहयोग के लिए। आसियान का भारत मेंबर नहीं है, आसियान के अंदर है हमारे साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हैं, वो हैं सारे, जैसे Malaysia, Philippines, Indonesia, Singapore, Thailand, Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar और वियतनाम, ये सब आते हैं आसियान के अंदर। तो ये मीटिंग कब होगी? ये जो कॉन्फ्रेंस है आतंकवाद से निपटने के लिए, ये ऑर्गेनाइज की जाएगी अक्टूबर 2017 में।
मशहूर विचारक, लेखक और पत्रकार, इनको अक्खड़ बनारसी बोलते थे और ये कवि भी थे, हास्य रस के कवि थे। तो आपको बताना है ये आ, इन इनका निधन अभी अभी हो गया, तो ये इनका नाम क्या था? ये हिंदी के कवि थे और इनका नाम था पंडित धर्मशील चतुर्वेदी जी। जो दृष्टिहीनों के लिए वर्ल्ड कप हुआ वो भारत ने पाकिस्तान को हरा दिया फाइनल में। तो आपको बताना है कि मैन ऑफ द मैच कौन थे? मैन ऑफ द मैच जो खिलाड़ी थे उनका नाम है प्रकाश जयरमैया। पाकिस्तान ने भारत को एक सौ अठानवे रन का टारगेट दिया था, भारत ने आसानी से बना लिया। चौदह बॉल्स पड़ी हुई थी, पहले ही जीत गए, एक ही विकेट खोया था भारत ने और बहुत आसानी से जीत गए। ब्लाइंड वर्ल्ड कप जो हुआ था इसका फाइनल एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला गया था जो कि बेंगलुरु के अंदर है। और मैन ऑफ द सीरीज थे वो पाकिस्तान के खिलाड़ी थे बदर मुनीर। तो ये थे मैन ऑफ द सीरीज. और राहुल द्रविड़ थे इस ब्लाइंड वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर। एक बात और याद रखनी है, ये दूसरा वर्ल्ड कप था दृष्टिहीनों के लिए, पहला भी भारत ने जीता था जो 2012 के अंदर हुआ था, उसमें भी पाकिस्तान को हराया था फाइनल के अंदर। दूसरा इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस हुआ अभी अभी जो तिरुवनंतपुरम में हुआ, केरल में। यहाँ पे जो स्पाइसेस हैं, स्पाइसेस होते हैं मसाले, तो all India spices exporter forum यानी ए I S E F ने ये आयोजित किया और इसमें यह डिसाइड हुआ है कि 2021 तक जो भारत से मसाले हम निर्यात करते हैं दूसरे देशों में वो 5 बिलियन तक पहुंच जाने चाहिए। अभी कितना है निर्यात? अभी निर्यात कितना है जिससे बढ़ा के ये 5 बिलियन तक पहुंचना चाहते हैं? अभी है 2.5 बिलियन रुपीज। रुपीज है, डॉलर नहीं है, याद रखिए। तो एक बिलियन होता है 100 करोड़, तो 2.5 बिलियन हो गया 250 करोड़। तो इससे बढ़ा के 500 करोड़ रुपए का निर्यात हम करना चाहते हैं 2021 तक, जो टारगेट रखा गया है। आईएफएस ऑफिसर यानी इंडियन फॉरेन सर्विस के वो कौन से ऑफिसर हैं जो अभी सर्बिया में हमारे राजदूत हैं, लेकिन अभी ने नरेंद्र चौहान इनका नाम है, तो इन्हें कौन से देश का राजदूत बनाया गया है? नरेंद्र चौहान अब कौन से देश में भारत के राजदूत होंगे? ये होंगे रिपब्लिक ऑफ फिलीपींस। फिलीपींस की राजधानी है मनीला और फिलीपींस के जो राष्ट्रपति हैं बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, इनका नाम है रोड्रिगो दुतर्ते। और फिलीपींस की राजधानी मनीला में एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी है। जापानी राइटर जिन्होंने बहुत फेमस किताब लिखी थी जिसका नाम है द टाइम्स ऑफ बोचन, इनका भी अभी निधन हो गया, 69 उनहत्तर साल के थे। इनका नाम क्या है? इनका नाम है जीरो तानीगुची। अपना पैंतालीसवां मैच इन्होंने खेला बांग्लादेश के खिलाफ और इन्होंने बांग्लादेश के कप्तान मुशफिकर रहीम का विकेट लिया और उसी के साथ रविचंद्रन अश्विन क्रिकेट के सबसे तेज कितने विकेट लेने वाले खिलाड़ी बन गए। रविचंद्रन अश्विन 250 विकेट लेने वाले सबसे तेज गेंदबाज बने और 45 मैचों में इन्होंने कारनामा कर दिखाया। तो आपसे ये भी पूछ सकते हैं इन्होंने किसका रिकॉर्ड तोड़ा, तो इन्होंने डेनिस कीथ नाम के खिलाड़ी का रिकॉर्ड तोड़ा जिन्होंने 250 विकेट सिर्फ 48 मैचेस में लिए थे।
पीट कीजर, इनका भी अभी निधन हो गया। कौन सा खेल खेलते थे पीट कीजर? तो पीट कीजर बहुत ही महान फुटबॉल के खिलाड़ी थे और ये कौन से देश के थे? तो ये थे नेदरलैंड या हॉलैंड के। नेदरलैंड या हॉलैंड के जो खिलाड़ी हैं उन्हें हम कहते हैं डच। F S S A I यानी F S A S A I होता है जो हमारे खाद्यान्न है उनमें हमारी सुरक्षा को जांचता है, यानी food safety and standards authority of India. इसने एक 11 मेंबर की कमेटी बनाई है जो पाँच ऐसी आइटम हैं जिनमें मिलावट ना हो, जिनमें जो सुरक्षित हों, इनके लिए ऑलरेडी कानून तैयार कर चुकी है। इनमें से कौन सी वो आइटम नहीं है? तो पाँच आइटम जिनके लिए इन्होंने कानून ऑलरेडी तैयार कर लिए हैं उनमें है दूध है। हमें बीच में देख रहे थे कि जो दूध है वो चाइना से बहुत ही बेकार क्वालिटी का आ रहा था, तो दूध के लिए किया है, सॉल्ट यानी नमक के लिए की है, वीट फ्लोर आटे के लिए किया है, चावल के लिए भी किया है और एडिबल ऑयल के लिए किया है जो खाने के लिए तेल यूज़ होता है, लेग्यूम्स के लिए नहीं किया है। तो आंसर है लेग्यूम। डॉक्टर नीलू रोहोमेत्रा ये फाउंडर डायरेक्टर हैं international centre for cross cultural research and human resource management यानी आईसीसीसीआर और एचआरएम, यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू। इन्हों इनको कौन से आईआईएम का डायरेक्टर बनाया गया है? ये पहली महिला बनी है जो इस आईआईएम की, जो आईआईएम की डायरेक्टर होंगी और ये आईआईएम है सिरमौर, आईआईएम सिरमौर। और आईआईएम सिरमौर कहाँ पे है? ये है हिमाचल प्रदेश के अंदर, Himachal Pradesh, Indian Institute of Management Sirmaur. National basketball association यानी एनबीए ने इनमें से कौन सी कंपनी के साथ मिलके एक पार्टनरशिप की है जिससे ये अपनी खुद की इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स लीग बनाएँगे जिनका नाम होगा एनबीए टू के ई लीग। इसके लिए इन्होंने जिस कंपनी के साथ अनुबंध किया है वो है take two interactive software Inc. हमारे जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, मंत्री लेबर और एम्प्लॉयमेंट के लिए, इनका नाम है बंदारू दत्तात्रेय। इन्होंने लॉन्च करा है आ, कुछ फैसिलिटीज डाक सदन के पोस्ट ऑफिस हैदराबाद के थ्रू, डाक सदन हैदराबाद के थ्रू, जिससे जो यूथ हैं उनके लिए और जो पेंशनर्स हैं उनके लिए। इस सर्विस का नाम क्या है? ये कौन सी सर्विस प्रोवाइड करेगा? एक तो सर्विस होगी नेशनल कैरियर सर्विस और एक होगी जीवन प्रमाण। दो सर्विस होंगी। जीवन प्रमाण होता है आपका लाइफ सर्टिफिकेट, तो आंसर है both A and B. Reliance defence और इंजीनियरिंग कंपनी ने इनमें से कौन से देश के जहाजों को रिपेयर करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट जीत लिया है? और इस देश के जहाजों को ये रिपेयर करेगा रिलायंस शिपयार्ड जो कि है पीपावाव गुजरात के अंदर। ये इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है यूएस नेवी यानी अमरीकी जल सेना के साथ। इनमें से कौन सा जहाज है जो भारत का पहला जहाज बना है जिसपे सौर ऊर्जा का इस्तेमाल किया गया है? सौर ऊर्जा, तो सोलर पावर के लिए इस जहाज पे 300 वाट के 18 सोलर पैनल लगाए गए हैं। टोटल क्षमता 5.4 किलोवाट और ये जहाज है आईएनएस सर्वेक्षक।
इनमें से कौन से देश ने दुनिया का सबसे ज़्यादा एलिवेटेड साइकिल पाथ बनाया है जो पाँच मील लंबा है और सोलह फीट वाइड है साइकिलिंग के लिए? ये बना है जियामेन के अंदर और जियामेन है चाइना के अंदर। तो चाइना के राष्ट्रपति आप जानते ही हैं शी जिनपिंग, चाइना की राजधानी है बीजिंग। चाइना बीजिंग में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी है और चाइना का एक इंपॉर्टेंट शहर है शंघाई, जहाँ पे नेशनल डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, जो ब्रिक्स बैंक जिसे कहते हैं। चाइना के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं Li Keqiang. World radio day ये तेरह February को हमने मनाया, वर्ल्ड रेडियो डे। तो इस बार इसका थीम क्या था? थीम बड़ा आसान है, रेडियो और आप, रेडियो इज यू, यानी आप रेडियो हैं, रेडियो आप हैं एक तरह से। रेडियो की जो इंपॉर्टेंस है वो बताता है आज भी। और रेडियो डे पहली बार मनाया गया था, पहली बार 2012 में मनाया गया था। तो 3 नवंबर 2011 को डिसाइड हुआ था यूनेस्को की कॉन्फ्रेंस में कि वर्ल्ड रेडियो डे हमें मनाना चाहिए। इनमें से कौन सा खेल है जो कर्नाटक मनाएगा? इसके लिए इन्होंने कानून में संशोधन किया है और prevention of cruelty to animals Karnataka amendment bill pass किया है 2017, यानी जानवरों पर जो अत्याचार होते हैं उस कैटेगरी से इसे निकाल दिया है, जिससे इस खेल का जो जो ऑर्गेनाइज किया जा सके। कर्नाटक का खेल है, याद रखिए, इसका नाम है कंबल, कंबला। तो इसमें जो जानवर हैं, बुल जो होते हैं उनकी रेस होती है, बुलक कार्ट रेस होती है। और ऐसा ही एक खेल तमिलनाडु का था जलीकट्टू। तो तमिलनाडु का खेल पूछे तो आंसर है जलीकट्टू, कर्नाटक का पूछे तो कंबला। इनमें से अलिस्टर कुक जो इंग्लैंड के कैप्टन है, इन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है, इन्होंने रिजाइन कर दिया, संन्यास ले लिया, टेस्ट क्रिकेट से अपना इस्तीफा दे दिया। अब आपको बताना है कि इनकी जगह किसने ली है। इंग्लैंड के नए टेस्ट मैच कैप्टन कौन बने हैं? इनका नाम है जो रूट, जो कि पिछले कुछ सालों से बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है। और जर्मनी के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं और ये जगह लेंगे अभी जो जर्मनी के प्रेसिडेंट हैं हुआकिम गाउक की। तो ये जर्मनी के बारहवें प्रेसिडेंट चुने गए हैं और इनका नाम है फ्रैंक वॉल्टर स्टैनमाइमर और ये 19 मार्च 2017 से अपना कार्यभार संभालेंगे। इनमें से कौन से शहर में गेटवे हाउस और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर दोनों मिलके एक जियो इकोनॉमिक डायलॉग होस्ट कर रहे हैं, जिसको बोलते हैं second gateway of India geo economic dialogue. और इस तरह के कोई भी डायलॉग या इस तरह की कोई चीज़ होती है तो याद रखिए आंसर हमेशा 90% केसेस में आपको मिलेगा दिल्ली, लेकिन इस बार आंसर है मुंबई। लार्सन एंड टूब्रो बहुत बड़ी कंपनी है, इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन, बहुत सारे बिजनेस हैं इनके। तो लार्सन एंड टूब्रो ये एक जॉइंट वेंचर बना रही है, इनमें से कौन सी कंपनी के साथ मिलके? ये एक यूरोप की सुरक्षा उपकरण बनाने वाली कंपनी है और इसका नाम है M B D A, M B D A, और दोनों मिलके जो मिसाइल सिस्टम है उन्हें प्रोक्योर करेंगे। जर्मा दे रंदमी ये पहली महिला बनी जिन्होंने 145 पाउंड के कैटेगरी में फेदरवेट चैंपियनशिप जीती है यूएफसी। तो यूएफसी बोलते हैं, ये एक तरह की जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ होती है उसी तरह की है, लेकिन ये थोड़ी रियल होती है यूएफसी, इसको बोलते हैं अल्टीमेट फाइटिंग चैंपियनशिप। तो ये जीत ली है बत्तीस वर्षीय जर्मेन दे रंदामी ने। आपको बताना ये कौन से देश की हैं, ये हैं नेदरलैंड की।
इनमें से भारत के कौन से राज्य में पहला तैरता हुआ स्कूल बना है? खासकर उन बच्चों के लिए जो स्कूल से निकल जाते हैं, ड्रॉप आउट जो होते हैं, जिन्हें शिक्षा में रुचि नहीं होती, पहला तैरता हुआ। और ये तैरता हुआ स्कूल बना है लोकटक लेक में, और लोकटक लेक आप सब जानते हैं है मणिपुर के अंदर। केंद्र सरकार ने इनमें से कौन सा स्कीम का दूसरा चरण शुरू करने का निर्णय लिया है? इस स्कीम को कहते हैं इंद्रधनुष। ये जो हमारे बैंक्स हैं उनमें जो, उनमें जो लोन है उनको कम करने के लिए, bad loans, non performing asset को कम करने के लिए, क्योंकि नॉन परफॉर्मिंग एसेट अगर कम नहीं होंगे तो हमारा जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशो है, सी ए आर, यानी कैपिटल एडिक्वेसी जो नॉर्म्स हम फॉलो कर रहे हैं बेजल थ्री के, वो उनसे हम कंप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए इंद्रधनुष सेकंड, ये इनका दूसरा वर्जन है, ये स्कीम लॉन्च की गई है। एसोचैम के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? इन्होंने मिस्टर सुनील कनोरिया को रिप्लेस किया है। मैं रिपीट करता हूं, एसोचैम, एसोचैम के नए डायरेक्टर कौन बने हैं? ये एक ऑलमोस्ट श्योर शॉर्ट क्वेश्चन है। एसोचैम के नए डायरेक्टर और इन्होंने रिप्लेस किसको किया है? सुनील कनोरिया। एसोचैम की फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकते हैं। इसको बोलते हैं associated chamber of commerce and industry, और इसके प्रेसिडेंट बने हैं संदीप जजोदिया। भारत का पहला कैशलेस नगर टाउनशिप कहाँ पे बना है? इसमें दस हजार लोग रहते हैं और ये है भारूच में। भारूच कहाँ है? गुजरात। यहाँ पे नर्मदा नदी भी बहती है और इस टाउनशिप का नाम भी नर्मदा नदी के नाम पे ही है। तो अगर पूछ लें तो आंसर है Gujarat, Narmada valley fertiliser and chemical, इसको बोलते हैं जी एन एफ सी। तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय कॉइन फेयर ऑर्गेनाइज हुआ जिसमें पच्चीस सौ सिक्के उनकी प्रदर्शनी की गई और ये केरल के कौन से शहर में हुआ? तो अगर कोई सिक्के इकट्ठे करने वाला है तो उसके लिए ये अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। ये किया गया केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम के अंदर। इनमें से किस व्यक्ति को आई सी ए आई का प्रेसिडेंट बनाया गया है? आई सी आई क्या होता है? अगर आपने सी ए की तैयारी की हो तो आप जानते ही होंगे, institute of chartered accountants of India यानी आई सी आई, इसका दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह के लिए जो चेयरमैन बनाया है, जो प्रेसिडेंट बनाया है, वो बनाया नीलेश शिवजी विकमसे को। नीलेश शिवजी विकमसे। भारत की पहली लिस्टेड कंपनी है ई कॉमर्स यानी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी कौन सी है जो अभी मर्ज हो गई है भारत के सबसे बड़े पेमेंट गेटवे जिसको बोलते हैं सीसी एवेन्यू, इसके साथ। तो दोनों का नाम क्या है? और इस कंपनी का ऑलरेडी लगभग लगभग three point five percent share था सीसी एवेन्यू के अंदर। ये कंपनी है इन्फीबीम। अमेरिका के बहुत बड़े सिंगर अल जर्रेओ, इन्होंने सात ग्रैमी अवार्ड जीते और इनका नाम, इनका उपनाम था acrobat of scat. Acrobat of scat इन्हें बोलते थे। इनका भी अभी निधन हो गया छिहत्तर साल की उम्र में। तो किस तरह के गाने गाते थे? तो दो जॉनर के गाने गाते थे, एक तो गाते थे पॉप और एक गाते थे जैज। तो आंसर है जैज। ऑप्शन में आपको पॉप भी मिल सकता है। बच्चों की कहानियां लिखने वाली वो कौन सी बहुत ही मशहूर लेखिका है जिन्होंने अभी अभी एक किताब लिखी है बच्चों की कहानियों की, जिसका नाम है welcome to nowhere. Welcome to nowhere नाम की किताब लिखी है एलिजाबेथ लायड ने। सैंतीस वर्षीय वो कौन से ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं जिन्होंने अभी अभी संन्यास ले लिया, टी ट्वेंटी से भी, टेस्ट मैच से भी, वनडे मैच से भी। इन्होंने अपना आखिरी टेस्ट मैच खेला, अपना आखिरी मैच श्रीलंका के खिलाफ खेला। इनका नाम है एडम वोग्स।
ग्लोबल फाइनेंशियल कंपनी है, जापान की कंपनी है नोमुरा, जापानीज फाइनेंशियल कंपनी। इसके हिसाब से भारत का जीडीपी 2017 के पहले क्वार्टर में कितना ग्रो करेगा? पहले क्वार्टर का मतलब होता है जनवरी से लेके 1 जनवरी 2017 से 31 मार्च 2017 तक। ये है 2017 का पहला क्वार्टर और पिछले साल के फिस्कल का आखिरी क्वार्टर। इसमें भारत का जीडीपी नोमुरा के हिसाब से ग्रो करेगा सिर्फ 5.7 परसेंट। She शिजेनोरी शिगा, ये इनमें से कौन सी जापानी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के चेयरमैन थे, पर इन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि ये कंपनी बहुत ज़्यादा परेशानियों में चल रही है। इस कंपनी का नाम है तोशिबा, जापानी कंपनी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट बनाती है तोशिबा। तो इन्होंने बहुत भारी लॉस दिया है, लगभग इन्होंने 712 बिलियन येन का लॉस दिया है। इनमें से सात साल के वो कौन से भारतीय हैं? सिर्फ सात साल का बच्चा है, शतरंज इतनी अच्छी खेलता है कि इसने तीन गोल्ड मेडल जीत लिए western Asian youth chess championship में, जो संयुक्त अरब अमीरात में हुई, और इसके लिए इन्हें मिला है सीएम का टाइटल यानी कैंडिडेट मास्टर का title world chess federation FIDE द्वारा। इस खिलाड़ी का नाम है कुश भगत, जो कि महाराष्ट्र का खिलाड़ी है, मुंबई का खिलाड़ी है Kush Bhagat. Finance industry development council यानी एफआईडीसी ने इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर, एक अंतर्राष्ट्रीय फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ मिलकर एक ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया है, जिससे जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है उनमें मूवेबल एसेट फाइनेंसिंग और कमर्शियल क्रेडिट रिपोर्टिंग के प्रोग्राम कंडक्ट किए जाएंगे। ये इन्होंने किया है वर्ल्ड बैंक के एक शाखा के साथ, वर्ल्ड बैंक के अंडर आती है ये, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंडर आती है, इसको बोलते हैं इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी आईएफसी। सचिन तेंदुलकर ने एक गांव गोद लिया था आंध्र प्रदेश में जिसका नाम था पुत्तम राजूवरी कंद्रिगा। ये गांव इन्होंने पूरी तरह से बदल दिया है। अब सचिन तेंदुलकर ने महाराष्ट्र में एक गांव गोद लिया है प्रधानमंत्री संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत। इस गांव का नाम क्या है? ये, ये गांव है महाराष्ट्र में उस्मानाबाद में, और इस गांव का नाम है Donja, D O N J A, Donja. और पहले भारतीय फार्मूला वन ड्राइवर कौन से बने जिन्होंने न्यूजीलैंड ग्रां प्री जीत ली है? न्यूजीलैंड ग्रां प्री, ये फोर्स india की गाड़ी चलाते हैं, फोर्स india फार्मूला वन गाड़ी चलाते हैं, और इनका नाम है जहन दारूवाला। पूर्व आईएफएस ऑफिसर रविशंकर, ये अभी हमारे युगांडा के अंदर हाई कमिश्नर हैं। अब ये कौन से देश में भारत के हाई कमिश्नर बना दिए गए हैं? तो ये अब बना दिए गए हैं रुआंडा में। रुआंडा अफ्रीका का वही देश है, अगर आपको याद हो, जहाँ पे हुतू और तुत्सी के बीच एक युद्ध हुआ था, लड़ाई हुई थी, सिविल वॉर हुआ था, और इसमें लाखों लोग मारे गए थे। अफ्रीका का छोटा सा देश है रुआंडा, और रुआंडा की राजधानी है Kigali, K I J G A L I. इनमें से कौन सा देश है जो होस्ट कर रहा है आईटीटीएफ यानी international table tennis federation world tour open? और ये इसमें जो धनराशि है वो भी बढ़ा के बहुत ज़्यादा कर दी गई है। ये 16 से 19 फरवरी तक आयोजित किया जाएगा, तो अभी चल रहा है जब मैं बोल रहा हूँ। और ये देश है भारत, india के अंदर ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, नई दिल्ली के अंदर।
क्रेडिट अपॉर्चुनिटीज फंड नाम का एक फंड, ये एक open ended fix income fund है। कौन सी एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने ये लॉन्च किया है? कौन सी एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने लॉन्च किया है ये फंड? ये किया है आईडीएफसी ने, आईडीएफसी एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने। कौन सी हमारी विश्व की सांस्कृतिक धरोहर यानी वर्ल्ड हेरिटेज नेशनल पार्क है जहां पे यूनेस्को ने, यूनेस्को बोलते हैं United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, जिसका हेडक्वार्टर है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। तो यूनेस्को ने कौन से वर्ल्ड हेरिटेज साइट पर अभी अभी दो दिवसीय नेचर फेस्ट ऑर्गेनाइज किया? ये इन्होंने किया ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क के अंदर। और ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में कहाँ? तो कुल्लू के अंदर है ये। इनमें से कौन सी टीम ने Pandit Deendayal Upadhyay all India national style kabaddi championship जीत ली है और ये पहली बार आयोजित की गई थी? इसमें हरियाणा ने फाइनल में हराया रेलवेज को। सो आंसर है हरियाणा। इनमें से कितना अमाउंट है जो सरकार इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक खोलने के लिए दे रही है? 650 शाखाएं खोली जाएंगी पूरे देश में इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की। टोटल कितनी शाखाएं खोली जाएंगी? 650। और टोटल धन कितना लगाया जाएगा इसमें? 500 करोड़। भारत का पहला सरकारी पेमेंट बैंक है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। और भारत के अंदर पहला पेमेंट बैंक पूछे तो वो है Bharti Airtel. TV Parashuram, sorry TV Parasuram, ये प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के पूर्व कॉरेस्पॉन्डेंट और हार्वर्ड नीमैन फेलोशिप के पत्रकार थे। इनका भी अभी निधन हो गया। इन्होंने एक बहुत फेमस किताब लिखी है, उसका नाम आपको बताना है। तो टीवी परासुरम ने जो किताब लिखी है इसका नाम है अ मेडल फॉर कश्मीर, कश्मीर के लिए एक मेडल। इनमें से कौन सी पहली महिला हमारी डिप्लोमेट है जिन्हें हमारी नहीं पाकिस्तान की है, जिन्हें ट्वेंटी नाइन्थ फॉरेन सेक्रेटरी बनाया गया है पाकिस्तान का? ये रिप्लेस करेंगी एजाज अहमद को और पाकिस्तान की फॉरेन सेक्रेटरी बनने वाली ये पहली महिला होंगी। इनका नाम क्या है? इनका नाम है तहमीना जंजुआ। इस्कॉन का एक फूड रिलीफ फाउंडेशन है, इसको IMC Ramakrishna Bajaj national quality award मिला है। ये लगभग भारत में 12 लाख गरीब बच्चों को रोज खाना खिलाता है और इसका नाम है अन्न अमृत। इनमें से कौन से खिलाड़ी हैं जो भारत के पहले खिलाड़ी बने जो किसी विदेशी फ्रेंचाइज लीग के लिए खेलेंगे? जैसे भारत में आईपीएल है, ऐसे ये खिलाड़ी खेलेंगे हांगकांग में। इनका नाम है यूसुफ पठान। इनमें से कौन सा भारत का एयरपोर्ट है जो top 15 airports in the world और दुनिया के 12 सबसे बिजी एयरपोर्ट्स में इसका नाम आ गया है? ये एयरपोर्ट है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, दिल्ली। तो सत्तरवें बाफ्टा अवार्ड हुए। आपको बताना है बाफ्टा अवार्ड में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे मिला? ये भारतीय मूल के हैं, इनका नाम है देव पटेल। लायन फिल्म के लिए इन्हें मिला। और बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला लाला लैंड को। याद रखिए गोल्डन ग्लोब में बेस्ट फिल्म कौन सी थी? गोल्डन ग्लोब में बेस्ट फिल्म थी मूनलाइट, लेकिन बाफ्टा में है लाला लैंड। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला? लाला लैंड के ही डायरेक्टर हैं डेमियन शजेल। अब तक तो ये नाम आपको याद हो गया होगा, डेमियन शजेल।
इनमें से भारत के कौन से तबला वादक हैं जिन्हें ग्रैमी मिल गया है? इंडिविजुअल ग्रैमी जीतने वाले बहुत कम भारतीय हैं, जैसे पंडित रविशंकर जी, जाकिर हुसैन, विश्व मोहन भट्ट। तो इनमें अब इनका नाम भी जुड़ जाएगा। दो भारतीयों ने जीता है ये, तो इंडिविजुअल कैटेगरी में जीता है संदीप दास ने। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये एक श्योर शॉर्ट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, ये दो दिवस का एक सेमिनार इसने ऑर्गेनाइज ये कर रहा है। इसमें किस विषय पर चर्चा होगी? इसमें बंधुआ मजदूरी यानी बॉन्डेड लेबर के ऊपर चर्चा होगी। ये थे best क्वेश्चन इस हफ्ते के। टोटल क्वेश्चन का नंबर 150। इस वीडियो का पीडीएफ भी उपलब्ध होगा हमारी वेबसाइट study I Q dot in पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं, और जो मैंने अगर कोई क्वेश्चन पूछा हो तो उसका आंसर भी आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you for watching.